फाइनली इकोसिस्टम के पॉपअप में आज 22 फरवरी गुरुवार को नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है और यह नोटिफिकेशन ONPASSIVE में नए कर्मचारी को शामिल करने से संबंधित है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मंटन शर्मा। जब आप इकोसिस्टम में लॉगिन करने के बाद पॉपअप वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का एक पॉपअप नोटिफिकेशन दिखाई देगा। यदि हम इस पॉपअप नोटिफिकेशन को हिंदी में देखने के लिए यदि हम इकोसिस्टम के लैंग्वेज को हिंदी में कर देते हैं और उसके बाद जब हम इस पॉपअप नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, फिर भी इस पॉपअप नोटिफिकेशन का जो टेक्स्ट है वह हिंदी में लिखा हुआ दिखाई देता है, लेकिन यहाँ पर जो लिखा हुआ है वह अंग्रेजी में लिखा हुआ दिखाई देता है, हिंदी में लिखा हुआ दिखाई नहीं देता है। अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यह उत्पन्न हो रहा है कि इकोसिस्टम का लैंग्वेज को चेंज करने के बाद भी पॉपअप नोटिफिकेशन का कुछ ही टेक्स्ट हिंदी में लिखा हुआ दिखाई दे रहा है और बाकी का अंग्रेजी में लिखा हुआ है। तो यहाँ पर मैं आपको यह बताना चाहूँगा कि इकोसिस्टम का लैंग्वेज चेंज करने के बाद इकोसिस्टम में जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ रहता है वह हिंदी में हो जाता है। आप जिस लैंग्वेज को सेलेक्ट करेंगे उस लैंग्वेज में हो जाएगा, लेकिन इकोसिस्टम में जो इमेज है और उस इमेज में कुछ लिखा हुआ है तो उसका लैंग्वेज चेंज नहीं होगा। इसलिए इकोसिस्टम के पॉपअप में कुछ ही टेक्स्ट का लैंग्वेज चेंज हो रहा है और इमेज वैसा का वैसा ही दिखाई दे रहा है। इस पॉपअप को जब आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर एक इमेज दिखाई देगा और यह इमेज एक पोस्टर की तरह बनाया गया है, जिसमें यहाँ पर ONPASSIVE का लोगो लगा हुआ है और यहाँ पर उस कर्मचारी का फोटो लगाया गया है जो ONPASSIVE में शामिल हुए हैं। और इसी फोटो में यहाँ पर नीचे में ये अंग्रेजी में टेक्स्ट लिखा हुआ है, यानी यहाँ से यहाँ तक यह पूरा एक इमेज है, इसलिए इस इमेज का लैंग्वेज चेंज नहीं हो रहा है। इस पॉपअप नोटिफिकेशन का टाइटल है सुस्वागतम और यह पॉपअप नोटिफिकेशन आज 22 फरवरी को तीन बजकर छः मिनट में जारी किया गया है, प्रकाशित किया गया है, जिसमें लिखा हुआ है आपकी टीम में कौन है, आपका सपना निर्धारित करता है, और नीचे में यहाँ पर यह इमेज लगाया गया है। अब इस इमेज में जो टेक्स्ट लिखा हुआ है वह अंग्रेजी में लिखा हुआ है, तो जो लोग अंग्रेजी थोड़ा बहुत जानते हैं उन्हें अंग्रेजी समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैंने इस इमेज के टेक्स्ट को हिंदी में कन्वर्ट कर दिया है। और हिंदी में कन्वर्ट करने के बाद आप देख सकते हैं यह कुछ इस तरह से लिखा हुआ दिखाई देता है, जिसका पूरा टेक्स्ट यहाँ पर हिंदी में लिखा हुआ है और इसमें लिखा हुआ है निष्क्रिय ONPASSIVE में आपका स्वागत है।
हमें यह घोषणा करते हुए खुशी हो रही है कि Dr Ayman Rashed गुरुवार 15 फरवरी 2024 को मुख्य अल सलाहकार के रूप में हमारी टीम में शामिल हुए। डॉक्टर ऐमान के पास अल के क्षेत्र में 40 वर्षों से अधिक का विविध और व्यापक अनुभव है। डॉक्टर ऐमान के पास आईटी, परियोजना प्रबंधन, साइबर सुरक्षा और अन्य के विभिन्न पहलुओं से जुड़े विभिन्न प्रकार के प्रमाण पत्र हैं। यानी onpassive में जो नए कर्मचारी शामिल हुए हैं उनका नाम Dr Ayman Rashed है और ये 15 फरवरी से onpassive में शामिल हुए हैं। इन्हें आईटी और साइबर सुरक्षा से संबंधित नॉलेज है, जिनका प्रमाण पत्र भी इनके पास है। नीचे में लिखा हुआ है, डॉक्टर ऐमान को कृत्रिम बुद्धिमत्ता, प्रौद्योगिकियों, कार्यप्रणाली और अनुप्रयोगों की गहरी समझ है। डॉक्टर ऐमान को अपने पूरे करियर में विभिन्न पुरस्कारों और योग्यता प्रमाण पत्रों से सम्मानित किया गया है। डॉक्टर ऐमान ने California Western University L A U S A से कंप्यूटर साइंस में पीएचडी की है। सभी कर्मचारियों से अनुरोध है कि वे उन्हें पूर्ण सहयोग प्रदान करें। कृपया डॉक्टर ऐमान का गर्मजोशी से स्वागत करने में हमारे साथ शामिल हों। onpassive टीम एक साथ महान उपलब्धियों की आशा कर रही है। यानी ये जो डॉक्टर ऐमान है उन्होंने कैलिफोर्निया वेस्टर्न यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर साइंस में पीएचडी किया है। तो कुल मिलाकर ये जो डॉक्टर ऐमान है जो onpassive में नए कर्मचारी के रूप में शामिल हुए हैं, उन्हीं से संबंधित इकोसिस्टम के पॉपअप में नोटिफिकेशन जारी किया गया है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें comment में पूछ सकते हैं।